नमस्कार, मैं Avinash Ranjan Gupta आप सभी का अपने चैनल पर हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं भारतीय काव्यशास्त्र के अंतर्गत आने वाला एक अध्याय, जिसे हम लोग कहते हैं काव्य गुण। तो शुरू करते हैं काव्य गुण पर एक विस्तृत अध्ययन। सबसे पहले हम लोग इस बात पर विचार करेंगे कि काव्य क्या है। देखिए, कवि के द्वारा किया गया साहित्यिक कार्य ही काव्य है। व्यापक अर्थ में किसी कवि की वह पद्यात्मक साहित्यिक रचना जिसमें ओजस्वी अर्थात जोश भर देने वाली, कोमल और मधुर रूप में ऐसी अनुभूतियां अर्थात अनुभव, कल्पनाएं अर्थात इमेजिनेशन, भावनाएं अर्थात फीलिंग्स व्यक्त की गई हों जो मन को मनोवेगों और रसों से परिपूर्ण करके मुग्ध करने वाली हो, अर्थात हमारे मन को इमोशन से और सेंटीमेंट से परिपूर्ण कर दे और हमें मुग्ध कर दे, उसे ही हम लोग काव्य कहते हैं। अब हम लोग देखते हैं काव्य गुण क्या है। काव्य में चमत्कार, प्रवाह, ओज, प्रभाव उत्पन्न करने वाले तत्व काव्य गुण कहलाते हैं। उदाहरण के लिए रामचरितमानस के बालकांड में हमें वाणी में उदारता और मधुर गुण का उल्लेख मिलता है। किष्किंधा कांड में हनुमान जी की वाणी को असंदिग्ध, अविस्तर, अविस्तर अर्थात संक्षिप्त, छोटा, संस्कार क्रम संबद्ध कहा गया है। इसी क्रम में महाभारत में परुष, परुष अर्थात कठोर, मधुर, विचित्र पदपूर्ण विशेषण का उल्लेख मिलता है। तो कालिदास की रचनाओं में श्लेष, प्रसाद और मधुर ओज गुण का समावेश देखने को मिलता है। तो इसे पढ़ने के बाद हम काव्य गुण के बारे में ये कह सकते हैं कि प्रत्येक काव्य में कोई ना कोई गुण होता है और वही गुण हमें काव्य को पढ़ने के लिए प्रेरित करता है। अब हम लोग देखते हैं काव्य गुण पर आचार्यों के मत क्या-क्या थे। तो देखिए, भरत ने दोष के विपर्यय को गुण कहा है। विपर्यय अर्थात विलोम को, ऑपोजिट को, दोष के ऑपोजिट को गुण कहा है। उन्होंने संस्कृत में एक श्लोक भी लिखा है, अतएव विपर्यस्ता गुणः काव्येषु कीर्तितः। दंडी के अनुसार गुण काव्य का शोभा विधायक धर्म है। वामन ने भी शोभाकारी धर्मों को गुण कहा है, काव्य शोभायः कर्तारो धर्मः गुणा। आनंदवर्धन ने अंगी रूप रस के आश्रित धर्म को गुण कहा है, अंगी रूप समाया हुआ। मम्मट ने काव्य प्रकाश में गुणों को रसाश्रित माना है। उनके अनुसार गुण रस का अंग रूप धर्म है जो उसी प्रकार उत्कर्ष प्रदान करता है जैसे आत्मा को शौर्यादि गुण उत्कर्ष प्रदान करते हैं। आचार्य विश्वनाथ भी रस के अंगीभूत धर्मों को गुण मानते हैं, अर्थात ये भी रस के महत्व पर अपने विचार प्रस्तुत करते हैं। तो निष्कर्षतः गुण वह तत्व है जिसमें काव्य के रचना परक स्वरूप का उन्नयन करके रस को उत्कर्ष प्रदान करने की क्षमता होती है। काव्य गुणों की संख्या कितनी है?
अब गुण है तो उनकी संख्या भी होगी। तो देखिए, भरत के नाट्य शास्त्र में गुणों की संख्या दस बताई गई है। वो है श्लेष, प्रसाद, समता, समाधि, माधुर्य, ओज, सुकुमारता, अर्थव्यक्ति, उदारता एवं कांति। अग्निपुराण में गुणों की संख्या 19 बताई गई है। तो दंडी ने भरत मुनि की तरह 10 गुण मानते हैं, पर दोनों के नामों में अंतर है। उसी प्रकार देखिए, वामन शब्दगत 10 और अर्थगत 10 गुण मानते हैं और दोनों प्रकार के गुणों के नाम समान है। तो भोजराज के सरस्वती कंठाभरण में गुणों की संख्या 24 बताई गई है। आचार्य कुंतक ने औचित्य और सौभाग्य नामक दो साधारण गुण एवं माधुर्य, प्रसाद, लावण्य और अभिजात्य नामक विशेष गुणों का उल्लेख किया है। तो जयदेव ने गुणों की संख्या आठ मानी है। श्लेष, प्रसाद, समता, समाधि, माधुर्य, ओज, सौकुमार्य, उदारता। प्राचीन आचार्यों में भामह ने तीन गुणों माधुर्य, प्रसाद और ओज के विषय में विचार किया है। उनके पश्चात संस्कृत तथा हिंदी के सभी आचार्यों ने इन्हीं तीन गुणों को मान्यता प्रदान करके उनका विवेचन किया है। तो इस कंक्लूजन पर हम लोग पहुंच रहे हैं कि अभी गुणों की संख्या मुख्य रूप से तीन है। पहला है माधुर्य, दूसरा है ओज और तीसरा है प्रसाद गुण। देखिए, माधुर्य गुण, ओज गुण और प्रसाद गुण, एक एक करके हम इन गुणों पर चर्चा करते हैं। माधुर्य गुण, देखिए आचार्य मम्मट के अनुसार माधुर्य गुण से चित्त प्रसन्न होता है, उसका श्रृंगार रस में आविर्भाव चित्त को उत्फुल्ल कर देता है, प्रफुल्लित कर देता है, प्रसन्न कर देता है। माधुर्य गुण की स्थिति श्रृंगार रस में अधिक रहती है। जिस रचना को पढ़ या सुनकर हृदय आनंद से द्रवित हो जाए और जिसमें कोमल मधुर शब्दों का प्रयोग हो, किसी बड़े समास, ट वर्ग, रेफ, अनुनासिक वर्गों का संयोग का अभाव हो, वहां माधुर्य गुण होता है। एक एग्जाम्पल देखिए, जयशंकर प्रसाद की ये रचना है, बीती विभावरी जागरी, अंबर पनघट में डुबो रही, तारा घट ऊषा नागरी, खग कुल कुलकुल सा बोल रहा, किसलय का अंचल डोल रहा, लोहिया लतिका भी भर लाई, मधु मुकुल नवल रस गागरी, बीती विभावरी जागरी। तो इसमें हम लोग देख रहे हैं मानवीकरण अलंकार भी है और हम लोग यहाँ पर रूपक अलंकार का भी बहुत ही सुंदर प्रयोग देख रहे हैं कि रात बीत गई है, अब जाग जाओ। तो ये है माधुर्य गुण। अच्छा, इसके बाद हम लोग आते हैं ओज गुण पर। ओज अर्थात जोश। आचार्य भामह के अनुसार चित्त को दीप्त और उत्तेजित करने वाला गुण ओज है, अर्थात जिसको पढ़ने के बाद या जिसे सुनने के बाद हमारा जो चित्त है वो दीप्त हो जाए, उत्तेजित हो जाए, हमें उत्तेजना आ जाए, वही ओज गुण है। यह मन को विस्तृत कर देता है। इसकी योजना अधिकतर वीर रस में होती है। जिस रचना को सुन या पढ़कर हृदय में आवेग एवं स्फूर्ति का संचार हो जाए और जिसमें विशेषतः कठोर वर्गों, द्वितीय एवं संयुक्त अक्षरों, समास बहुल, ट वर्ग युक्त शब्दों की योजना हो, वहां ओज गुण होता है और ये माधुर्य गुण से लगभग लगभग अपोजिट ही होता है। एक एग्जाम्पल देखिए, इंद्र जिमी जंभ पर, बाण सुरंभ पर, रावण सदंभ पर, रघुकुल राज हैं, पौन वारी वाह पर, शंभु रतिनाह पर, ज्यों सहस्र बाहु पर, राम द्विज राज है। अर्थात इसको देखिए कि जिस प्रकार इंद्र ने जंभ नामक सुर का वध कर दिया और जिस प्रकार समुद्र में लगने वाली आग समुद्र के पानी को सोख लेती है, जिस प्रकार रावण जो अनीति वाला था, जिसने सीता का अपहरण कर लिया, उसका दमन रघुकुल राज अर्थात श्री राम ने कर दिया। पौन वारी वाह पर अर्थात बादलों पर पवन, पवन का राज चलता है, पवन उसे जहां चाहे बहा कर ले जाता है। और जिस प्रकार रति के पति कामदेव को शंभु ने अर्थात शिव शंभु ने, शिव ने भस्म कर दिया था, और जिस प्रकार सहस्रबाहु को परशुराम ने मार दिया था, उसी प्रकार शिवाजी का वर्चस्व कायम है। तो ये ओज रस से भरपूर कविता है और इसके लिखने वाले हैं भूषण। तो ये है ओज गुण। और अब हम लोग आते हैं तीसरे गुण पर, जो है प्रसाद गुण। देखिए, प्रसाद का शाब्दिक अर्थ प्रसन्नता, अतः जिस काव्य को पढ़कर मन प्रसन्न हो जाए, हृदय की कली खिल उठे, वहां प्रसाद गुण होता है। आचार्य मम्मट के अनुसार प्रसाद गुण सूखे ईंधन में आग की भांति तथा स्वच्छ पात्र में जल की भांति तुरंत मन में व्याप्त हो जाता है। इसमें क्लिष्टता आदि नहीं होती। जिस काव्य रचना को पढ़ने या सुनने से ही हृदय में अर्थ प्रकाश हो जाए तथा जिसमें ऐसी सरल शब्द योजना हो जिसके अर्थ उसी प्रकार तत्क्षण स्पष्ट हो जाए, जिस प्रकार निर्मल स्वच्छ जल के तल में पड़ी हुई वस्तु ऊपर से ही स्पष्ट दिखाई दे जाती है, वहाँ प्रसाद गुण होता है। प्रसाद गुण का समावेश सभी रसों में उपयुक्त है, अर्थात जिस पंक्तियों को पढ़कर, जिस काव्य को पढ़कर तुरंत ही उसका अर्थ हमारे हृदय में स्पष्ट हो जाता है, हम लोग तुरंत ही उस पद का रसास्वादन करने लगते हैं, उसे ही हम लोग प्रसाद गुण कहते हैं। वह आता दो टूक कलेजे के करता पछताता पथ पर आता। ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की रचना भिक्षुक की पंक्तियां हैं और इसे पढ़ते ही हमें इसका अर्थ बड़े ही आराम से समझ में आ जाता है, इसीलिए ये प्रसाद गुण है और प्रसाद गुण का समावेश सभी रसों में उपयुक्त होता है। तो इस तरीके से हम लोगों ने काव्य के तीनों गुणों पर विचार किया, माधुर्य गुण, ओज गुण और प्रसाद गुण। उम्मीद करता हूं आपको मेरा ये वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा। हम पुनः मिलेंगे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।